Hello दोस्तों, गुड मॉर्निंग, नमस्ते। कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे, मज़े में होंगे। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे न्यू ब्लॉग में। तो दोस्तों, हो चुकी है प्यारी प्यारी सुबह की शुरुआत। आज है दो अगस्त, दिन है शुक्रवार का और सुबह का समय हो रहा है। तो सुबह सुबह हम सभी लोग आ चुके हैं बगिया और यहीं से ब्लॉग की भी शुरुआत कर दी है। तो यहाँ पर दीदी और बुआ कुल्ला कर रही हैं, क्योंकि ये सभी लोग बगिया से ही कुल्ला करके जाते हैं। आप सभी को पता है कि पानी की दिक्कत हो रही है हमारे यहाँ, तो यहीं से सभी लोग कुल्ला मंजन करके जाते हैं। और हम भी आ गए थे सुबह सुबह बगिया को टहलने के लिए, क्योंकि सभी लोग आते हैं सुबह सुबह। और आज हल्के से बादल भी छाए हैं, चारों तरफ से बादल ही बादल छाए हैं और ठंडी ठंडी हवाएं भी चल रही हैं, तो बहुत ही अच्छा लगता है बगिया में। और उसके बाद में हम घर पर आ चुके थे, थोड़ी बहुत जो भी साफ़ सफाई थी वो भी मैंने कर ली है। और यहाँ पर थोड़े से रखे हैं बर्तन, ये शाम के धुले हुए बर्तन हैं, तो मैंने कहा चलो इनको भी सेट करके रख देते हैं। आज सुबह बिल्कुल भी बर्तन नहीं पड़े थे, वैसे किसी किसी दिन बर्तन छूट जाते हैं। और यहाँ पर मैंने रख दिया है दूध उबलने के लिए और अभी चाय भी बनानी है, तो सभी लोग चाय नाश्ता कर लेंगे। और यहाँ पर आरोही कर रही है चाय नाश्ता।
छोटी से नहीं बड़ी सी। क्या खाइयो तुम तो हाँ। छोटी है कहाँ चम्मच?
तो यहाँ पर आरोही चाय पी रही है और साथ में नमकीन भी खा रही है, क्योंकि आरोही को थोड़ी सी नमकीन मैंने मंगवा दी थी तो वही ये खा रही है।
अब तो सब खाई गई नमकीन तब तुमने चम्मच मांगी। जल्दी खाओ होमवर्क करो।
और वैसे तो ज़्यादातर ये चाय के साथ में रस खाती है, लेकिन आज रस ये नहीं लेकर आई थी तो नमकीन लेकर आई थी।
कई रह गए होमवर्क करीब दुई काहे काहे?
और यहाँ पर थोड़ी बहुत बातें कर रही है, लेकिन बहुत ही धीरे धीरे। आप सभी को मैंने कहा सुना देते हैं थोड़ी सी इसकी आवाज़, क्योंकि कई दीदियों ने हमारे कमेंट किया है कि आरोही की आवाज़ सुनाना।
एक हिंदी गिनती।
और यहाँ पर आप सभी को हम दिखा रहे हैं जो हमारे साथ हमारे चेहरे में दिक्कत हो रही है इन दिनों में। इतनी तेज़ किसी किसी दिन गर्मी होती है, शायद गर्मी की वजह से या फिर प्रेगनेंसी की वजह से। ये हमें वजह तो नहीं पता है कि किस वजह से ये हमारे चेहरे में जो है ना कि एकदम से खाल जैसी निकलती है। और हर जगह पर अभी तो नीचे की साइड से खाल निकल रही है मुंह के पास में, लेकिन अब हमारे जो आँख के पास में है वहाँ से खाल निकल रही है, एकदम से काली काली आँखें हो गई हैं। और इन दिनों में वैसे भी हमारे आँखों के नीचे बहुत ज़्यादा काले काले से धब्बे पड़ गए हैं। आप सभी देखते ही हैं हमारे ब्लॉग बहुत ज़्यादा काले काले हो गए हैं और चेहरा भी हमारा इन दिनों में बहुत ज़्यादा ख़राब हो गया है।
वैसे ब्लॉग ब्लॉग में इतना ज़्यादा अच्छे से दिखाई नहीं देता है, लेकिन जब हम पास से देखते हैं तो बहुत ही अजीब लगता है, बहुत ज़्यादा चेहरा ख़राब हो चुका है और हम कुछ भी चीज़ें लगाते भी नहीं हैं क्योंकि अपने आप ही फिर सही हो जाता है दो चार दिन में। और शायद ये गर्मी की वजह से और प्रेगनेंसी की वजह से भी ये चेहरा हमारा इस तरीके का हो गया है। और वहाँ पर चूल्हे पर बना ली थी सब्ज़ी तो थोड़ा सा जल्दी खाना हमारा बन गया था। और यहाँ पर सेंक लेते हैं रोटियाँ तो आरोही के पापा के लिए मैंने थाली लगा दी है और यहाँ पर रोटियाँ जल्दी से फटाफट से सेंक लेते हैं। काफ़ी रोटियाँ सेंकने को हो जाती हैं। इन दिनों में हमारे यहाँ नौ लोग हो जाते हैं तो सभी आज रोटियाँ ही बनाई हैं, आज चावल भी नहीं बनाए थे। तो मैंने कहा चलो जल्दी से बस फटाफट से और बैठकर आराम से मैंने कहा सेंकेंगे रोटियाँ, क्योंकि जब ज़्यादा रोटियाँ होती हैं फिर खड़े खड़े बिल्कुल भी सेंकते हुए नहीं बनता है। कभी कभी पैरों में दर्द होने लगता है या कुछ और दिक्कत होने लगती है। तो आराम से बैठकर मैंने सारी रोटियाँ सेंक ली थी और घर के सारे काम भी धीरे धीरे फिर मैंने ख़त्म कर लिए थे। बहुत सारी चीज़ें आप सभी के साथ में मैंने शेयर नहीं की हैं। और यहाँ पर मैंने दोपहरी के समय में लगभग साढ़े ग्यारह या बारह बजे के टाइम मैंने बनाई थी सेवई, जो कि दूध तो थोड़ा ही था लेकिन उतने में ही मैंने बना ली हैं। आरोही भी जिद करने लगती है। और उसके बाद में आप सभी से हम मिले हैं शाम के टाइम में। आज वैसे ब्लॉग मैंने बहुत ही कम बनाया था क्योंकि बिल्कुल भी मन नहीं हो रहा था, तो थोड़ा थोड़ा करके बना लिया है, वही आप सभी के साथ में शेयर कर रही हूँ। और यहाँ पर दीदी की आज तबीयत ख़राब हो गई है, काफ़ी टाइम हो चुका है, दीदी बहुत ज़्यादा परेशान है। तो इतने टाइम यहाँ पर पापा जा रहे हैं दवाई लेने के लिए दीदी की और आरोही के पापा, तो दोनों लोग जाएंगे। लेकिन दीदी से जो है ना कि दीदी को भी वैसे ले जाना चाहते थे, लेकिन दीदी की तबीयत थोड़ी सी ज़्यादा ही बिगड़ी थी, तो वैसे बीच में बैठा कर बन जाता, लेकिन फिर पापा दीदी को नहीं लिवा कर ले गए थे, अपने आप ही लेकर आए थे, बता कर ले आए थे। दवाई तो खिला दी थी, दवाई तो फ़ायदा हो गया था उसके बाद में। और काफ़ी अंधेरा हो गया है क्योंकि अंधेरे में थोड़ी सी दिक्कत भी हो जाती है। और यहाँ पर सभी लोग बस यहीं पर बैठे हुए हैं। सब्जी मैंने छौंक दी है, तो मैंने कहा सब्जी तब तक बन जाएगी क्योंकि खाना भी बनाना था, तो थोड़ा बहुत खाना भी बनाया था।
ठंड नहीं लगत।
और दीदी जो है ना कि पहली बार जब से आई हैं तब से पहली बार ऐसा दीदी के साथ में हुआ है कि इनके पेट में इतनी ज़्यादा गैस बन गई है, तो बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही, गैस की ही दिक्कत है और कुछ भी दिक्कत नहीं है, तो पेट में दर्द हो रहा है बहुत तेज़। तो यहाँ पर बुआ भी पैर दबा रही हैं दीदी के, और बुखार भी हल्का सा आ गया था क्योंकि जब कुछ भी दिक्कत होती है तो बुखार तो पहले शुरू में ही आ जाता है।
टिक्की में नहीं वो टिक्की को असर वो कोई थोड़ो।
तो फिर पापा जल्दी से ही, पापा और आरोही के पापा जल्दी से ही आ गए थे।
और दीदी के लिए दवाई लेकर आए थे। और यहाँ पर दीदी और दी, दीदी की बिटिया भी दोनों लोग बैठी हैं। तो यहीं पर पीछे वाले घर में ही सभी लोग काफ़ी टाइम तक बैठे रहे थे जब तक पापा नहीं आए थे। और फिर सभी लोग यहाँ पर खाना खा चुके थे। जिन लोगों को खाना खाना था उन लोगों ने खा लिया है। दीदी ने नहीं खाया था क्योंकि दीदी को वैसे आराम तो मिल गया था, लेकिन फिर खाया नहीं था क्योंकि उनके गैस की दिक्कत पहले से ही थी। तो उन्होंने कहा कि हमें बिल्कुल भी भूख नहीं लगी है और चौका भी लग चुका है, बस बर्तन धुलने बाकी थे। तो मैंने कहा बर्तन भी धुल लेते हैं। और कढ़ाई मैंने मांज कर रख दी है पहले ही, बाकी के ये हल्के हल्के बर्तन रह गए हैं तो मैंने कहा इनको भी मांज कर रख देते हैं। जैसे तैसे आज काम हो गए थे सारे और बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा था क्योंकि जब किसी की भी तबीयत ठीक नहीं होती है फिर बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। और यहाँ पर बस धुल चुके हैं बर्तन, जो भी थोड़ी बहुत साफ़ सफाई है वो भी कर देंगे। और पानी आज आ गया था टंकी का, तो पानी बराबर से भर कर रख लिया था दोनों टब में, बाल्टी में, जितने भी हमारे घर पर बर्तन हैं बड़े बड़े उनमें सभी में पानी भर कर रख लिया था। पूरा दिन हो गया है पानी वही हम लोग खर्च कर रहे हैं टंकी वाला। तो अब की बार काफ़ी दिनों के बाद पानी हमारे यहाँ आया है। वैसे तो जल्दी से आ जाता है, लेकिन अब की बार काफ़ी दिन के बाद, लगभग पंद्रह बीस दिन होने को जा रहे हैं तब आया है पानी। और इधर आप सभी से हम मिले हैं दूसरे दिन सुबह के टाइम, तो आप सभी को हमारा प्यार भरा गुड मॉर्निंग। और उसके बाद में मैंने कल कुछ भी शूट नहीं किया था। और इधर सबसे पहले सुबह उठकर साफ़ सफाई कर देते हैं क्योंकि पूरे में साफ़ सफाई करनी है। और अभी कोई भी उठकर नहीं आया है, सभी लोग लेटे हैं पीछे वाले घर में। आज सभी लोग वहीं पर लेटे थे क्योंकि आप सभी को पता है कल दीदी की तबीयत नहीं ठीक थी, तो इसकी वजह से सभी लोग एक ही जगह पर लेटे हुए थे। तो सबसे उठ, पहले उठकर मैंने कहा हम भी आए हैं उठकर, और गेट खोला और यहाँ पर सबसे पहले साफ़ सफाई कर देते हैं, बाहर भी झाड़ू लगा देते हैं। और ये जो जीन पड़ी है ये बुआ ने इस वजह से डाली है क्योंकि यहाँ पर जब भी बारिश होती है तो बहुत ज़्यादा मिट्टी खुद खुद जाती है और जो मिट्टी खुदती है वो सारी पानी के साथ में बह जाती है। तो थोड़ी बहुत जीन फैला देती हैं बुआ, तो जब भी बारिश होती है तो ये मिट्टी नहीं निकलती है। और यहाँ पर हम आ चुके थे मसाले पीसने के लिए और सुबह के और भी जितने सारे काम थे वो सारे काम हो चुके हैं। दो सब्जियाँ आज बनाएंगे, एक तो आलू की सब्ज़ी, सूखे आलू की सब्ज़ी बनाएंगे, एक बनाएंगे शिमला मिर्च की सब्ज़ी। तो जो शिमला मिर्च मिर्च की सब्ज़ी बनाएंगे उसके लिए मैंने कहा मसाले पीस लेते हैं और आलू हमारे उबल रहे थे तो तब तक मैंने कहा आलू उबल जाएंगे, उसके बाद में जो शिमला मिर्च की सब्ज़ी बनाएंगे वो छौंक देंगे और आलू भी साथ में ही कौर लेंगे। तो यहाँ पर हल्दी, मिर्च, धनिया, लहसुन, प्याज नहीं मैंने पीसा है, प्याज हम खड़ा डालेंगे।
और बादल आज भी छाए हुए हैं। तो हल्के से बादल इन दिनों में छाए रहते हैं। छाए रहते हैं वो अच्छी बात है क्योंकि ठंडा मौसम रहता है, गर्मी नहीं होती है। और जब बादल नहीं छाए होते हैं, एकदम से कड़ाके की धूप निकल आती है तो बहुत तेज़ गर्मी हो जाती है। और गर्मी से ही सबकी हालत ख़राब ज़्यादातर होती है क्योंकि कभी बारिश होती है, कभी गर्मी हो जाती है। तो मौसम बदल रहा है तो उसकी वजह से तबीयत बहुत जल्दी से बिगड़ जाती है। और दीदी पीछे वाले घर में ही लेटी थी वहीं पर, क्योंकि अभी भी थोड़ा सा आलस लग रहा है तो धीरे धीरे तबीयत ठीक हो जाएगी। और यहाँ पर मैंने कहा पहले आलू कौर लेते हैं, उसके बाद में सब्जी छौंकेंगे। तो कल आरोही के पापा हरा धनिया की पत्ती भी लेकर आए थे और इन दिनों में जब हरा धनिया की पत्ती आ जाती है और सब्जी में पड़ जाती है सूखी सब्जी में तो टेस्ट बदल जाता है, अच्छा लगता है टेस्ट। तो हरा धनिया भी डाल दिया था और आलू हमारे अच्छे से कौर चुके हैं। और यहाँ पर अब शिमला मिर्च की सब्ज़ी छौंक देते हैं। तो सबसे पहले प्याज भून लेते हैं और ये सारी चीज़ें मैंने काट कर रख ली हैं। शिमला मिर्च, टमाटर, हरी मिर्च और धनिया सभी चीज़ें काट कर रखी हैं। और ये हम मसाले जो पीस कर लाए थे सिलबट्टे से, सिलबट्टे से पीस तो लो मसाले, लेकिन थोड़ा सा थोड़ी सी दिक्कत होने लगती है बैठने में, तो उसकी वजह से थोड़ी सी जो है ना कि टाइम भी लग जाता है और थोड़ा सा आलस भी हो जाता है कि जो है ना कि पिसा वाला हल्दी मिर्ची ही मंगवा लें और आराम से वही वाला डालें। वैसे हमें तो जो सिलबट्टे पर मसाले पीसते हों उन्हीं की सब्ज़ी ज़्यादा पसंद आती है। और यहाँ पर मसाले अच्छे से भून लिए हैं, उसके बाद में टमाटर और शिमला मिर्च सभी चीज़ें डाल दी हैं और इनको अच्छे से कौर लेते हैं। आलू डाल दिए हैं और सभी सब्जियों को अच्छे से कौर कर पानी थोड़ा सा डाल देंगे। तो वैसे तो ये वाली सब्ज़ी ज़्यादा सूखी बनाओ तो ज़्यादा पसंद आती है, लेकिन हम थोड़े से रसा वाली बनाएंगे। सभी को जो है ना कि रसा वाली सब्जियां ज़्यादा पसंद आती हैं और ये एक सूखी बन भी चुकी है तो एक थोड़ी सी रसा वाली हो जाएगी। और आज हमारी गैस ख़राब हो चुकी है तो ये इसमें यहाँ से गैस निकल रही है, आप सभी को दिखा दें। और कुछ समझ में नहीं आया था तो बोल रहे थे कि इसको ले जाना होगा, तो देखते हैं कि ले जाएंगे या फिर ऐसे ही कुछ किसी को बुला कर ले आएंगे, इसको संभलवा लेंगे। तो कई बार हम इसको लगा चुके हैं रेगुलेटर को, लेकिन फिर भी ये सही नहीं हो रहा था, यहीं से गैस निकल रही थी। तो आज पूरा खाना और चाय सभी चीज़ें यहीं पर चूल्हे पर ही हम लोगों ने बनाई हैं, तो थोड़ा सा ज़्यादा टाइम भी लग गया है और दो सब्जियां भी बनाई हैं और सब्जी बन चुकी है। उसके बाद में बैठ गए हैं रोटियां सेंकने के लिए और रोटी भी यहीं पर बनाएंगे। आज भी चावल नहीं बनाए हैं। इन दिनों में सर्दी भी हल्की सी हो गई है, मेरी थोड़ी सी आवाज़ भी बदली बदली लग रही है और गले में भी थोड़ी सी खराश हो गई है। तो चावल इन दिनों में बहुत कम बनाते हैं। हमारी ननद जी की भी तबीयत ठीक नहीं रहती है साधना की, क्योंकि उनके भी पैरों में दर्द रहता है और सर्दी उनको भी है, तो फिर कम ही चावल बनाते हैं। किसी किसी दिन जब सबका मन होता है, बहुत ज़्यादा बोलने लगते हैं तभी बनाते हैं। वैसे मैंने कहा रोटियां ही सेकते हैं, क्योंकि जब बने होते हैं चावल फिर मन मानता नहीं है, चावल थोड़े बहुत खा ही लेते हैं। और यहाँ पर बस हम दोनों लोग सेंक रहे हैं, रोटियाँ जल्दी से सेंक लेते हैं। और हवा देखो पीछे से कितनी अच्छी लग रही है, क्योंकि पर्दा बहुत ज़्यादा उड़ रहा है, हवा बहुत ज़्यादा अच्छी आ रही है। तो चूल्हे पर ही आज सारी रोटियाँ सेकी थी, गैस तो ख़राब हो गई है, अब शाम तक आएगी बनकर। अगर आरोही के पापा लेकर जाएंगे फिर भी शाम तक ही बनेगी, अगर यहीं पर दिखाएंगे फिर भी शाम तक ही सिलेंडर हमारा सही हो पाएगा। और यहाँ पर दीदी की बिटिया आ गई हैं खाना परसवाने के लिए, तो खाना भी साथ साथ में परोस देंगे तो सभी लोग खाना भी खा लेंगे। और दीदी को भी बुला कर ले आई थी दीदी की बिटिया, हम लोगों ने कहा कि दीदी को बुला कर ले आओ क्योंकि शाम को खाना भी नहीं खाया था, तो उन्होंने भी जल्दी से खाना खा लिया था। और आज के लिए दोस्तों बस यहीं तक। आज का ब्लॉग हमारा कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना। ब्लॉग पसंद आए तो लाइक करना ना भूलें। कल फिर मिलेंगे एक न्यू ब्लॉग के साथ में, तब तक के लिए आप सभी दोस्तों को नमस्ते। अपना बहुत ही ख्याल रखिएगा।